बात करते हैं उत्तर प्रदेश की। जी हां, देश के कई राज्यों में इस वक्त बीजेपी की सरकार है, कई मुख्यमंत्री हैं, लेकिन योगी आदित्यनाथ की छवि और पहचान सबसे अलग। खासतौर पर लॉ एंड ऑर्डर के मामले में पूरे देश में योगी सरकार की मिसाल दी जाती है। फिर चाहे वो अपराधियों के ठिकानों पर बुलडोजर एक्शन हो या फिर यूपी पुलिस का ऑपरेशन लंगड़ा। यूपी पुलिस ने अपराधियों में डर का माहौल बना रखा है। खुद योगी आदित्यनाथ ने कहा है कि अपराधियों के साथ कोई रियायत नहीं बरती जाएगी। राज्य की कानून व्यवस्था के बारे में एक बार फिर योगी आदित्यनाथ ने ऐसा फैसला लिया है जो चर्चा में है। दरअसल उत्तर प्रदेश में अब जो भी डीजीपी यानी पुलिस महानिदेशक बनेगा, उसकी नियुक्ति के कागज उत्तर प्रदेश में ही तैयार होंगे। यानी यूपी सरकार अब खुद अपना डीजीपी चुन सकेगी। अब तक इसके लिए नियम बिल्कुल अलग थे। अभी तक होता यह था कि डीजीपी के चयन के लिए राज्य सरकार यूपीएससी चेयरमैन की अध्यक्षता वाली कमेटी को अफसरों के नाम का पैनल भेजा करती थी। इस पैनल में जो भी नाम होते थे वो सभी डीजी रैंक के अफसरों के होते थे। यूपीएससी इन्हीं में से तीन नामों का चयन करता था और राज्य सरकार को तीन में से किसी एक को चुनने का विकल्प देता था। ये ऐसे अधिकारी होते थे जिनका कम से कम दो साल का कार्यकाल बाकी हो। इसके बाद संघ लोक सेवा आयोग की तरफ से भेजे गए तीन नामों में से एक को डीजीपी बनाया जाता था। यानी फैसले में केंद्र सरकार की अहम भूमिका होती थी। लेकिन अब योगी सरकार ने ये नियम बदल दिया है। अब यूपी के डीजीपी का चयन राज्य की सरकार ही करेगी और ऐसा करके योगी आदित्यनाथ ने न सिर्फ केंद्र सरकार के नियम बदले हैं, बल्कि अघोषित तरीके से केंद्र सरकार को चुनौती भी दे डाली है। एक तरीके से देखा जाए तो ये पहले से चले आ रहे संवैधानिक नियमों को दरकिनार करने का भी मामला है। देवेंद्र सिंह चौहान मई दो हज़ार बाईस से मार्च दो हज़ार तेईस तक, कार्यकाल ग्यारह महीने। राजकुमार विश्वकर्मा अप्रैल दो हज़ार तेईस से मई दो हज़ार तेईस तक, कार्यकाल दो महीने। विजय कुमार जून दो हज़ार तेईस से जनवरी दो हज़ार चौबीस तक, कार्यकाल आठ महीने। प्रशांत कुमार फरवरी दो हज़ार चौबीस से मौजूदा डीजीपी। ये उन अफसरों के नाम हैं जो बीते कुछ सालों से उत्तर प्रदेश की सुरक्षा व्यवस्था की कमान संभाल रहे हैं। आपको बता दें कि बीते ढाई साल से यूपी की कानून व्यवस्था कार्यवाहक डीजीपी के कंधों पर है। वक्त वक्त पर विपक्ष इसे मुद्दा भी बनाता रहा है, लेकिन अब योगी सरकार ने जो नई व्यवस्था बनाई है उसे D G P Uttar Pradesh selection and appointment rules दो हज़ार चौबीस नाम दिया गया है। इस नियमावली को कैबिनेट की मंजूरी भी मिल गई है।
इस नियम के मुताबिक अब यूपी के डीजीपी का नाम राज्य में ही तय हो जाएगा। इसके लिए राज्य सरकार एक कमेटी का गठन करेगी, जिसकी अध्यक्षता हाईकोर्ट के रिटायर्ड जज करेंगे। इस कमेटी में राज्य के मुख्य सचिव, यूपीएससी का एक प्रतिनिधि, यूपी पीसीएस के अध्यक्ष, गृह विभाग के अतिरिक्त मुख्य सचिव और एक रिटायर्ड डीजीपी शामिल होंगे। यही कमेटी राज्य के नई डीजीपी का चयन करेगी। नए डीजीपी का कार्यकाल दो साल का होगा। नए नियमों के मुताबिक डीजीपी को हटाने के लिए सुप्रीम कोर्ट की ओर से जारी दिशा निर्देशों का ही पालन किया जाएगा।
माननीय योगी आदित्यनाथ जी का विशेष रूप से कानून का राज स्थापित करने का, जो शुरू से अपराध के प्रति जीरो टॉलरेंस की बात करने का जो उद्देश्य था, उस उद्देश्य में मैं समझता हूं कि सबसे ज़्यादा आवश्यकता इस बात की थी कि हमारे पास पूर्णकालिक एक सुयोग्य डीजीपी हो। इससे प्रदेश की कानून व्यवस्था को और अधिक मजबूत करने में सफलता मिलेगी।
राज्य सरकार की दलील है कि ये फैसला सुप्रीम कोर्ट के बाईस सितंबर दो हज़ार छह के आदेश के आधार पर लिया गया है। उस वक्त सुप्रीम कोर्ट ने कहा था कि राज्य सरकारें ऐसा पुलिस सिस्टम बनाएं जो दबाव मुक्त हो, नागरिकों के अधिकारों की रक्षा करे और कानून के राज को स्थापित करे। यूपी सरकार अपने फैसले को सही ठहरा रही है, लेकिन विपक्ष ने इस फैसले पर तंज करते हुए योगी सरकार पर निशाना साधा। अखिलेश यादव ने सोशल मीडिया पर लिखा, सुना है किसी बड़े पुलिस अधिकारी को स्थायी पद देने और उसका कार्यकाल दो साल बढ़ाने की व्यवस्था बनाई जा रही है। सवाल यह है कि व्यवस्था बनाने वाले खुद दो साल रहेंगे या नहीं। अखिलेश यादव का इशारा सीधे तौर पर दो हज़ार सत्ताईस के लिए है, क्योंकि दो हज़ार सत्ताईस में यूपी में विधानसभा चुनाव होने हैं और इशारों में अखिलेश यादव ये बता रहे हैं कि बीजेपी की सरकार दो हज़ार सत्ताईस में विदा हो जाएगी। अखिलेश के जवाब में बीजेपी ने इतिहास का पन्ना भी खोल दिया।
कैसे नेताजी के कहने पे बार बार मंत्रिमंडल में फेरबदल किया करते थे, मंत्री हटाते थे, फिर मंत्री बनाते थे। ये बेचारगी सबने देखी है। भारतीय जनता पार्टी की योगी आदित्यनाथ सरकार लोकतांत्रिक तरीके से आज चल रही है। मंत्रिमंडल से परामर्श भी करते हैं और संगठन के साथ भी परामर्श करते हैं, लेकिन निर्णय मुख्यमंत्री करते हैं।
ऐसा नहीं है कि योगी सरकार ने जो फैसला किया है वो देश के किसी राज्य में पहली बार हुआ है। पिछले ही साल पंद्रह दिसंबर दो हज़ार तेईस को पंजाब पुलिस एक्ट दो हज़ार सात में संशोधन किया गया था, जिसके जरिए पंजाब सरकार ने यह तय किया था कि डीजीपी की नियुक्ति राज्य खुद करेगा और डीजीपी के चयन के लिए सात सदस्यीय कमेटी का गठन किया गया था। विपक्ष की नजरों में सबसे बड़ा सियासी एंगल lucknow बनाम दिल्ली का है, क्योंकि योगी सरकार कानून व्यवस्था के मुद्दे पर शुरुआत से ही जिस तौर तरीके से काम कर रही है, उसके लिए मुख्यमंत्री योगी आदित्यनाथ अपनी पसंद का डीजीपी रखना चाहते हैं। इसका एक बड़ा उदाहरण आपको बताते हैं। एक जुलाई दो हज़ार इक्कीस को यूपीएससी के ही नियमों के तहत आईपीएस मुकुल गोयल को यूपी का डीजीपी बनाया गया था।
लेकिन दस महीने के बाद ही मई दो हज़ार बाईस में यूपी सरकार ने उन्हें पद से हटा दिया। मामला यूपीएससी तक पहुंचा। सवाल हुआ तो यूपी सरकार ने कहा कि मुकुल गोयल डीजीपी बनने के लायक ही नहीं थे। जवाब में यह भी कहा गया कि इस पद के लिए सिर्फ वरिष्ठता ही नहीं बल्कि क्षमता भी मायने रखती है। यहीं से योगी आदित्यनाथ का संकेत और संदेश साफ था। लेकिन स्थायी डीजीपी की नियुक्ति के लिए दिक्कत यह थी कि सरकार के जो भरोसेमंद अधिकारी हैं वो जूनियर हैं और नियमों के तहत उन्हें डीजीपी बनाने में यूपीएससी के नियम कायदे बाधा बन सकते हैं। लेकिन अब योगी आदित्यनाथ की सरकार ने इस रुकावट को जड़ से ही खत्म कर दिया है। नए नियमों के तहत वो न सिर्फ अपनी पसंद का स्थायी डीजीपी बना पाएंगे बल्कि कानून व्यवस्था को सही तरीके से हैंडल करेंगे। लेकिन विपक्ष ने अब राज्य बनाम केंद्र का मुद्दा उठा दिया है। उत्तर प्रदेश के मुख्यमंत्री योगी आदित्यनाथ की सबसे बड़ी पहचान अपराधियों के खिलाफ उनका एक्शन है, जिसका जिक्र वो तमाम राज्यों के चुनावी मंचों से करते रहते हैं।
ये पत्थरबाज पहले भी थे और दो हज़ार सत्रह के पहले ये यूपी में भी थे। इनके आका उत्तर प्रदेश को लूटते थे। जितने दुर्दांत माफिया यूपी के थे, या तो यूपी छोड़ चुके हैं या फिर जहन्नुम की यात्रा में भी जा चुके हैं।
ये एक्शन तभी संभव है जब पुलिस वैसे ही काम करे जैसा मुख्यमंत्री चाहते हो। लेकिन डीजीपी की नियुक्ति को लेकर बनी नई नियमावली ने दिल्ली बनाम lucknow के अध्याय को नया रंग दे दिया है।
ये जो दो साल का नियम बना है ये साबित कर रहा है लेकिन lucknow दिल्ली में सब कुछ ठीक नहीं है। अपने खासम खास और अपने पक्के को बैठाने के लिए इसलिए कि जिससे कि बेईमानी की जा सके, जिससे अन्याय किया जा सके।
ढाई साल का वक्त बीत गया, योगी सरकार डीजीपी की नियुक्ति को लेकर कभी दिल्ली नहीं गई। कार्यवाहक डीजीपी की तैनाती की और अपने हिसाब से कानून व्यवस्था पर काम किया। दिल्ली बनाम lucknow की बात विपक्ष लंबे समय से कहता आ रहा है, लेकिन अखिलेश यादव के सोशल मीडिया पोस्ट ने नई चर्चा शुरू कर दी है। उन्होंने सोशल मीडिया पर लिखा कि किसी बड़े पुलिस अधिकारी को स्थायी पद देने और उनका कार्यकाल बढ़ाने की व्यवस्था बनाई जा रही है। तो सवाल यह है कि क्या वो बड़े पुलिस अधिकारी मौजूदा डीजीपी प्रशांत कुमार हैं, जो अभी कार्यवाहक डीजीपी हैं? प्रशांत कुमार के कार्यकाल में लगातार एनकाउंटर देखे जा रहे हैं। तमाम अपराधियों के खिलाफ एन एस ए के तहत कार्रवाई हो रही है। माफिया गैंग के खिलाफ तेजी से एक्शन हो रहा है। और सबसे बड़ी बात, प्रशांत कुमार मुख्यमंत्री योगी के काफी करीबी भी माने जाते हैं। अगर योगी सरकार ये नियमावली न लाती तो प्रशांत कुमार लंबे वक्त तक डीजीपी के पद पर न रह पाते।
देखिए, उत्तर प्रदेश की योगी सरकार ईमानदारी से प्रधानमंत्री मोदी जी के मार्गदर्शन में उत्तर प्रदेश के कानून व्यवस्था, लॉ एंड ऑर्डर के बेहतरी के लिए काम कर रही है। लेकिन समाजवादी पार्टी के पास कोई एजेंडा नहीं है।
तो इससे तो कानून व्यवस्था और मजबूत होगी, ऐसा भाजपा का दावा है।
ये भाजपा का दावा नहीं होगा, ये उत्तर प्रदेश सरकार का दावा होगा। दिल्ली में भी तो भाजपा है।
जो काम दिल्ली से नहीं हो सकता था उसे योगी आदित्यनाथ की सरकार ने आत्मनिर्भर बनकर कर लिया। अब माना यही जा रहा है कि प्रशांत कुमार यूपी के पूर्णकालिक डीजीपी बना दिए जाएंगे और उन्हें दो साल का फिक्स कार्यकाल भी मिल सकता है। राज्यों में डीजीपी की तैनाती के मामले में अक्सर प्रकाश सिंह बनाम केंद्र सरकार मामले में सुप्रीम कोर्ट के फैसले की दलील दी जाती है। उस आदेश में सुप्रीम कोर्ट ने पुलिस सुधार और डीजीपी की नियुक्ति से जुड़े सात निर्देश जारी किए थे। सुप्रीम कोर्ट ने कहा था कि ये निर्देश तभी तक प्रभावी होंगे जब तक राज्य इस बारे में कानून न बना ले। यूपी सरकार की दलील है कि उसने सुप्रीम कोर्ट के उसी निर्देश के आधार पर डीजीपी के चयन और नियुक्ति के नियम बनाए हैं। हालांकि यूपी सरकार के इस नए नियम में सुप्रीम कोर्ट के सात निर्देशों में से सिर्फ एक का ही पालन हो रहा है। अब सुप्रीम कोर्ट ये तय करेगा कि यूपी सरकार का ये नियम उसके आदेश की अवहेलना है या फिर नहीं। सुप्रीम कोर्ट में बुधवार को आठ राज्यों में अस्थायी डीजीपी की नियुक्ति से जुड़ी अवमानना याचिका पर सुनवाई होनी है। पिछली सुनवाई में कोर्ट ने आठ राज्यों को नोटिस भेजकर इस मुद्दे पर उनका जवाब मांगा था। राज्यों की इस लिस्ट में उत्तर प्रदेश का नाम भी शामिल है। योगी सरकार के फैसले पर ABP news ने यूपी के पूर्व डीजीपी प्रकाश सिंह से खास बातचीत की। प्रकाश सिंह का मानना है कि योगी सरकार को ज्यादा दिक्कत नहीं आने वाली।
उत्तर प्रदेश ने पूरा पुलिस एक्ट तो नहीं बनाया है, पर उन्होंने केवल डीजीपी से नियुक्त संबंधित ऐसा लगता है कि एक बिल बना लिया है। मैंने तो केवल प्रेस नोट देखा है उसका, तो बिल बना लिया है और अगर वो पास हो जाता है और शायद कैबिनेट ने मंजूरी दे दी है, तो अगर बिल बन जाने के हालत में आप सुप्रीम कोर्ट की मॉनिटरिंग से बाहर हो जाते हैं और सुप्रीम कोर्ट द्वारा जो निर्देश है वो लागू नहीं होता, क्योंकि सुप्रीम कोर्ट ने खुद ही कहा था कि ये निर्देश तभी तक हैं जब तक कि इस संबंध में कानून राज्य सरकार अपना ही बना लेती है।
नहीं नहीं देख रहे हैं यूपीएससी के जो स्टेक था वो हटा दिया है सरकार, राज्य सरकार।
मैं समझता हूँ कि उन्होंने प्रोसीजर को सिंप्लीफाई किया है और आ, ये ये तरीका भी अच्छा चलना चाहिए, ये जो उन्होंने बनाया है।
तो आपके हिसाब से आ, क्या जो जो आ, आज मंजूरी मिली है कैबिनेट में, ये फैसला कॉन्स्टिट्यूशनली होल्ड करता है, संविधान के पक्ष में है ये आ, फैसला?
मैं तो समझता हूँ कि मेरी समझ के मेरी समझ तो ये है कि सुप्रीम कोर्ट के जो निर्देश हैं उसका काफ़ी हद तक पालन किया गया है और सुप्रीम कोर्ट इसको असंवैधानिक नहीं कहेगा।
ये पहला मौका नहीं है जब किसी राज्य ने केंद्र सरकार की शक्तियों को दरकिनार कर किसी अधिकारी की नियुक्ति का रास्ता निकाला हो। पहले भी कई राज्य ऐसा कर चुके हैं, लेकिन अब तक जिन राज्यों ने ऐसे कदम उठाए हैं वहां बीजेपी की सरकार नहीं थी। ऐसे में सवाल यह है कि क्या योगी सरकार के इस फैसले से केंद्र के साथ उनके संबंधों में तल्खी आएगी? चूंकि मामला प्रशासनिक पद पर नियुक्ति का है, इसलिए एक सवाल ये भी उठता है कि क्या योगी सरकार केंद्र की शक्तियों को ऐसे चुनौती दे सकती है।